हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने फार्मा गुरूजी चैनल पर अगर आप मारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और पगल वाले घंटे को दबा दीजे ताकि आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले अपने बहुत सुना होगा वीकासूल कैपसूल जो मुह में अगर छाले पड़े हो उनके लिए बहुत ही लाबदायक होता है तो इसका पहला यूज जो होता है वो माउथ अलसर में होता है अगर हम दूसरे यूज की बात करें तो वीकासूल कैपसूल यूज किया जाता है ijar में skin सबने किया जाता है और बितामिन डेफिसंसी में किया जाता है कई सब्सक्राइब की बात करें तो siloma इसमें के एक मल्टी बितामिन कैपसूल होता है और बिस इख ली इसमें बितामिन भी कॉंपलेक्स होते है और यह टैबलेट ज्यादा तर हम लोग देते हैं माउथ अलसर में ही बहुत सारे लोग इसका अलग-अलग यूज़ बताते हैं बट इसका जो मेन यूज़ है विटामिन B डेफिजेंसी माउथ अलसर इसकी रिबेर में टीसू रिबेर में यूज़ किया जाता है और विकासूल कैपसूल एक multivitamin कैपसूल होता है अब इसके कुछ composition की बात कर लेते हैं विकासूल कैपसूल काफसूल होते हैं विटामिन B डेटवल, विटामिन C फॉलिक, एसीड, कैलीशियम पैंथोनेट करके अब इसके कुछ कुछ side effect की बात करेंगे गाई तो विकासुल के कुछ common side effect होते हैं, common side effect डायरिया, vomiting, headache, nausea, heart burn, acidity, तो विकासुल के खाने के कुछ common side effect की होते हैं, अब गाईस विकासुल के डोजेश की अगर हम बात करें तो इसको लेना होता है, एक दिन में दो tablet, morning और evening में, देखें, किसी भ का डोज, depend करता है, patient के, बेट के, अनुसार, body size के अनुसार, तो अगर healthy person इसको लेना चाहता है, तो one day में two capsule ले सकता है, और यह आपको मिलेगी, अगर market में purchase करेंगे, तो 20 capsule मिल जाएगी, एक पत्ते में, एक हिष्षे में होती है, 34 रुबेगे, तो आपको कहीं भी बहु अगर इससे कोई भी related information चाहिए, तो अब हमारे channel के नीचे comment section में कर सकते हैं, तो आज के लिए guys इतना आई, तब तक के लिए, thank you, bye bye, take care, मिलते हैं किसी next video